नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल MeditopTv में। दोस्तों, जो आज की हमारी जानकारी रहेगी वो plaster के ऊपर रहेगी। आज हम आपको बताएंगे कि plaster कितनी तरीके के होते हैं और plaster जब लगाया जाता है तो उसके लिए हमें क्या-क्या मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है और plaster का हमारे हड्डी टूट जाने पर क्या काम होता है। कुछ लोगों में ये भ्रम होता है कि plaster के अंदर दवाई होती है जो हड्डी को जोड़ने का कार्य करती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Plaster में कोई दवाई नहीं होती जो हड्डी को जोड़े। Plaster का काम हमारी हड्डी का मूवमेंट को रोक के रखना है ताकि वो हिले ना और अपनी जगह पर रहे और वहीं पे वो चिपक जाए, जुड़ जाए। Plaster में कोई दवाई नहीं होती जो हड्डी को जोड़े, बस उसका मूवमेंट कंट्रोल होगा, हड्डी हिलेगी नहीं और अपनी जगह पे जुड़ जाएगी। मान लो ये बोन है, ठीक है, और हमने इसको ऐसे तोड़ दिया, ठीक है। अगर हम इस पे plaster नहीं लगाएंगे तो ये ऐसे हिलती रहेगी। अगर ये ऐसे हिलेगी तो कैसे जुड़ जाएगी। Plaster का कार्य रहेगा इसको सीधा करके अपनी जगह पे कुछ हफ्तों के लिए रखा जाए ताकि ये हिले ना और वहीं पे जुड़ जाए। यही कार्य है plaster का। जनरली हम दो तरीके के प्लास्टर्स का यूज़ करते हैं। सबसे पहला होता है plaster of paris, जो कि सिंपल चूने का होता है, जिसका कलर वाइट होता है। दूसरा होता है synthetic cast, जो कलरफुल होता है, जिसमें आपको कई प्रकार के कलर ऑप्शन भी मिल जाते हैं, जो फाइबर ग्लासेस मटेरियल का बना होता है। अगर synthetic cast और पीओपी कास्ट में कंपेयर करें तो दोनों में जो अंतर आता है, एक तो कॉस्ट का आता है। जो synthetic cast है वो पीओपी के मुकाबले थोड़ा सा कॉस्टली होता है, पर वो पीओपी के मुकाबले लाइट वेट होता है और वो मजबूत भी होता है, क्योंकि वो फाइबर ग्लास का बना हुआ होता है, जो एक तरीके की मोल्डेबल प्लास्टिक होती है। और जो पीओपी वाला है वो सिंपल ही चूने का है, तो वो तो उसके मुकाबले थोड़ा कमज़ोर होता है। दोस्तों, हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर दिया करो। सब्सक्राइब करने के कोई चार्जेस नहीं होते हैं और आपकी सपोर्ट अगर हमें रहती है तो हमें उससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। अगर हम पीओपी से plaster लगा रहे हैं तो उसके लिए हमें पीओपी bandage की ज़रूरत पड़ेगी और उसका जो साइज़ होगा, अगर हम हाथ में लगा रहे हैं या पैर में लगा रहे हैं, अगर हाथ में लगा रहे हैं तो छोटा साइज़, अगर पैर में लगा रहे हैं तो बड़ा साइज़। सॉफ्ट रोल की ज़रूरत पड़ेगी, gloves की ज़रूरत पड़ेगी, पानी की ज़रूरत पड़ेगी और एक मैकिनटोश की ज़रूरत पड़ेगी, ताकि जिस हम पार्ट पे plaster लगा रहे हैं उसको उसके नीचे लगा सकें, ताकि पेशेंट के कपड़े ख़राब ना हो। अगर हम synthetic cast यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए हमें सिंथेटिक bandage की ज़रूरत पड़ेगी, वो भी साइज़ के हिसाब से, हाथ का अलग है, पैर का अलग है, ठीक है। उसके लिए एक स्टोकीनेट भी चाहिएगा।
जो कि एक सॉक्स की तरह होता है जिसको अंदर हाथ या पैर पे चढ़ा दिया जाता है। सॉफ्ट रोल की ज़रूरत पड़ेगी, gloves की ज़रूरत पड़ेगी और मैकिनटोश की भी ज़रूरत पड़ेगी और पानी की भी ज़रूरत पड़ेगी। अब आपको बताते हैं कि plaster लगने के बाद वो क्या ज़रूरी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए। एक तो plaster लगने के बाद आपको अपने पैर को या हाथ को लटकाना नहीं है, उसको एलिवेट करके रखना है। अगर हाथ में लगा है तो उसको 90 डिग्री पे ऐसे रखें, अगर पैर में है तो उसे चलने की कोशिश ना करें और उसको भी रात में सोते टाइम तकिए पे रखें। और अगर दिन में भी आप कहीं बैठ रहे हैं तो उसको किसी टेबल पे उठा के रखें। उसके अंदर पानी बिल्कुल भी ना जाने दें। अगर इनके अंदर पानी जाएगा तो आपकी स्किन में भी इन्फेक्शन हो जाएगा। अगर पीओपी का plaster है तो वो पूरी तरीके से ख़राब हो जाएगा। और किसी भी नुकीली चीज़ से plaster के अंदर घुसा के खुजली करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको हाथ में plaster लगा हो या पैर में लगा हो, अगर हाथ में लगा हो तो हाथ की उंगलियों को चलाना है, अगर पैर में लगा हो तो पैर की उंगलियों को चलाना है। उंगली चलाने से वहाँ पे सूजन नहीं आएगी। अगर किसी कारणवश आपके हाथ में या पैर में plaster वाली जगह पे सूजन आ गई है, वहाँ पे टाइट हो गया है, तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। Plaster को घर पे काटने की कोशिश ना करें, क्योंकि जिस डॉक्टर ने लगाया है वो अपनी टाइमिंग के हिसाब से, आपकी हड्डी के फ्रैक्चर के हिसाब से उसको रखेंगे और उसके बाद आपको बताते हैं कि कब काटना है। ऐसा ना करें कि आपका दर्द बंद हो गया और आपने घर पे plaster काट दिया। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी हड्डी नहीं जुड़ेगी और आपको दिक्कत आ जाएगी। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसी ऐसी ही अच्छी जानकारी आपके लिए लाते रहते हैं। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।